नमस्कार मित्रों, माघ मास की Sankashti चतुर्थी 29 जनवरी 2024 को है। इस दिन माताएं अपनी संतान के लिए और महिलाएं संतान प्राप्ति के लिए व्रत रखती हैं। इस दिन गणेश भगवान जी की पूजा अर्चना की जाती है, तिलकुट बनाया जाता है, इसीलिए इसे तिलकुटा, सकट chauth आदि नामों से भी जाना जाता है। इस दिन व्रत कथा अवश्य ही पढ़नी व सुननी चाहिए। व्रत कथा सुनने से पहले आप एक आसन बिछाकर बैठ जाएं और साथ में एक जल का लोटा भर लें, हाथ में कुछ दाने तिल के ले लें। जल के लोटे से सूर्य भगवान को अर्घ देना है और तिल के दाने उसी लोटे में आप डाल लीजिए। व्रत कथा एक कुम्हार वाली आज हम आपसे शेयर कर रहे हैं, जो कि बहुत ही प्रसिद्ध कहानी है। हर घर में यही कहानी सुनी जाती है। एक समय की बात है, एक बुढ़िया माई थी, उसका पति नहीं था, उसका एकमात्र सहारा उसका लड़का था। वह हर महीने की सकट chauth का व्रत करती, भगवान गणेश जी का पूजन करती, तिलकुट बनाती, भगवान गणेश जी को तिलकुट का भोग लगाती और स्वयं भोजन किया करती थी। एक बार वह लड़का बड़ा ही परेशान हो गया। बुढ़िया का बेटा जहाँ पर भी काम के लिए जाता, कहीं पर भी उसे काम ना मिलता। एक बार वह नीचे खड़ा था, पड़ोसनों ने उस लड़के को सिखा दिया, कहा बेटा तू तो दर दर भटक रहा है काम के लिए, लेकिन तेरी माँ सारा समय चट्टे बनाकर खाती है, कभी तिल कूटती है, कभी पकवान बनाती है, और तू तो पैसे जोड़ जोड़ कर काम करता है और तेरी माँ सारा दिन चट्टे मट्टे खाती है। इससे उस लड़के को बहुत गुस्सा आया, लेकिन उसने सोचा कि मैं इनकी बातों में नहीं आता, जब तक मैं अपनी आंखों से ना देख लूं तब तक मैं कानों सुनी पर विश्वास नहीं करूंगा। अगले दिन सकट chauth थी। वह एक पतली सी चादर ओढ़कर रसोई में ही लेट गया। उसकी माँ ने पूछा, बेटा क्या तबीयत खराब है? तब उसने कहा, हाँ माँ, मेरे सिर में दर्द है, मुझे थोड़ी देर के लिए सोने दो। माँ ने उसे कुछ नहीं कहा और वह रसोई में ही पतली चादर ओढ़कर बैठ गया, लेट गया। माँ ने उस दिन सकट chauth थी, व्रत किया हुआ था, इसीलिए उसने गणेश भगवान की पूजा की, तिलकुट कूटा और भगवान को भोग लगाया और उसी समय उसने हलवा पूरी बनाई। तब उस लड़के की समझ में आ गया कि मेरी पड़ोसने तो सही कहती थी, मेरी माँ तो सारा दिन पकवान बनाती है और खाती है और मैं दर दर पैसे पैसे के लिए भटकता हूँ। इतना उसे गुस्सा आया, उसने अपनी माँ से कहा, माँ मैं परदेश में काम के लिए जा रहा हूँ। माँ समझ गई, इसे जरूर ही पड़ोसनों ने सिखाया है और यह पड़ोसनों की सिखाई में आ गया है। और उसने, माँ ने अपने बेटे को कहा, बेटा ये सकट chauth के तिल ले जा और जहाँ पर भी तेरे ऊपर विपत्ति पड़ेगी इन तिलों को बोकर बैठ जाना, तेरे सभी कष्ट भगवान विघ्नहर्ता पल भर में ही हर लेंगे।
तब वह लड़का देश विदेश में निकल गया। जंगल जंगल पार करते हुए वह एक गांव में गया। गांव में के में ही एक बुढ़िया उसे मिली। बुढ़िया घर के बैठ बाहर बैठी पकवान बना रही थी और रोती जा रही थी। तब उस लड़के ने कहा, बुढ़िया, एक तरफ तो तू पकवान बना रही है और दूसरी तरफ रो क्यों रही है? तब बुढ़िया ने कहा, बेटा, आज मेरे बेटे की बारी है, इस देश का आवा नहीं पकता और जिस भी देश के आवा नहीं पकता, हर घर में से एक लड़के की बलि दी जाती है और आज मेरे बेटे की बारी है, क्योंकि मेरा बेटा इकलौता है, इसीलिए आज मैं उसके लिए पकवान बना रही हूँ, क्योंकि उसका आखिरी दिन है। रो इसलिए रही हूँ कि आज के बाद मैं अपने बेटे को हमेशा के लिए खो दूंगी, क्योंकि आवे में वह तो मर ही जाएगा। तब उस लड़के ने कहा, बुढ़िया तू रो मत, यह पकवान मुझे खिला दे, मैं तेरे बेटे की जगह आवे में बैठ जाऊंगा। बुढ़िया बोली, बेटा कोई किसी के आवे में बैठता है, कोई किसी की आई में कौन जाता है। लेकिन वो लड़का नहीं माना। वो कहने लगा, बुढ़िया तू चिंता ना कर, तेरे लड़के की जगह मैं अपनी बलि दूंगा। बुढ़िया ने उसे पकवान खिलाए। जब राजा के दूत उसे बुलाने आए तो बुढ़िया कभी दरवाजा खड़खड़ाए, कभी कुछ खड़खड़ाए, पराए लड़के को कैसे उठाए। लेकिन खड़का सुनकर वह लड़का उठ गया और बैठ गया। बुढ़िया से बोला, बुढ़िया क्या राजा के दूत बुलाने आ गए? बुढ़िया ने कहा, हाँ बेटा। तो वह लड़का चल दिया और कुम्हार के आवे में उस लड़के को बिठा दिया गया। उसकी माँ ने जो तिल दिए थे वह तिल वह चारों तरफ बोकर बैठ गया और जहाँ आवा चार दिन में पकना था वह तो ढाई दिन में ही पक गया। जब आवे में से कुम्हार बर्तन उतारने लगे तो उसमें से आवाज आई, धीरे धीरे होले होले, धीरे धीरे होले होले। कुम्हार तो डर गया, बर्तन तो सारे पक गए थे, लेकिन उसमें से पता नहीं किसकी आवाज़ आ रही थी, कौन भूत था कौन प्रेत था, वह यही सोचने लगा और भागा भागा राजा और राजा के सिपाहियों को बुला लाया। राजा ने कहा, कुम्हार तुम डरो मत, हम देखते हैं तेरे आवे में से कौन भूत प्रेत है। सारे बर्तन उतारे तो वह बुढ़िया का बेटा बीच में बिल्कुल सुरक्षित बैठा था। जो तिल उसने चारों तरफ बोए थे वो इतने बड़े बड़े हो गए थे। तब राजा ने पूछा, तुम इस भयंकर आवे में की गर्मी में कैसे बचे? तब उस लड़के ने कहा, राजा जी यह मेरी माँ ने तिल दिए थे, तिल बोकर मैं बैठ गया और विघ्नहर्ता गणेश जी ने मेरे सारे कष्ट पल भर में ही दूर कर दिए। मैं तो पड़ोसियों की सिखाई में आके अपनी माँ को छोड़कर आ गया था, लेकिन मेरी माँ तो हर महीने की सकट chauth का व्रत मेरी सुरक्षा के लिए ही रखती थी।
मैं वैसे ही अपनी माँ पर दोष लगाकर आ गया। तब राजा ने कहा, सकट chauth के व्रत का इतना महत्व है तो हमारी भी सारी प्रजा और हम माँ की सकट chauth का व्रत अवश्य ही करेंगे। चाहे और कोई व्रत कर पाए या ना कर पाए, हर महीने की यदि सकट chauth ना भी कर पाए तो कोई बात नहीं, लेकिन वर्ष में पड़ने वाली माघी chauth का व्रत सभी को करना चाहिए। इससे संतान की सुरक्षा होती है, नी संतान दंपति को संतान सुख की प्राप्ति होती है। जो भी इस कहानी को कहते हैं, सुनते हैं और हुंकारा भरते हैं, उनके सारे कष्ट विघ्नहर्ता भगवान पल भर में ही दूर कर लेते हैं। तो बोलिए माघी chauth की जय, गणेश जी महाराज की जय। अगर हमारी कहानी अधूरी हो तो पूरी करना, पूरी हो तो परवान चढ़ाना। बोलिए गणेश जी महाराज की जय। सभी की संतानों को उन्नति देना, तरक्की देना, दीर्घायु देना। मित्रों, यदि आपको भी Til chauth, सकट chauth की कहानी अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को इसी तरह की और जानकारी के लिए जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। इसी के साथ एक कहानी और सुननी चाहिए। विनायक जी की कहानी भी हम आपको इसी वीडियो में शेयर कर रहे हैं। एक गणेश जी एक बार एक छोटे से लड़के का रूप धरकर गांव-गांव घूमने लगे। सबसे बोले, कोई मेरी खीर बना दो, कोई मेरी खीर बना दो। किसी ने उनकी खीर नहीं बनाई क्योंकि उन्होंने थोड़ा-थोड़ा सामान ले रखा था। एक बुढ़िया को उस छोटे से बालक पर दया आ गई। बुढ़िया ने कहा, ला बेटे, मैं तेरी खीर बना दूं। वह छोटे-छोटे बर्तन लेकर आई, लेकिन लड़का बोला, माई बड़े बर्तन लाओ। बुढ़िया को गुस्सा आ गया। गुस्से में उसने बड़े-बड़े बर्तन जमीन पर दे मारे। लड़के ने दूध की धार बांधी तो दूध खत्म ना हो, चावल की धार बांधी तो चावल खत्म ना हो। बुढ़िया समझ गई ये तो कोई भगवान है। बुढ़िया ने खुश होकर खीर बनाई और छोटे बालक से पूछा, बेटा जब खीर बन जाए मैं कैसे बुलाऊंगी? तब बालक ने कहा, बुढ़िया माई कह देना चुटक मनार तेरा भोग लगी और मैं आ जाऊंगा। उधर बुढ़िया ने खीर बनाई। बुढ़िया की बेटे की बहू को बहुत जोर से भूख लगी थी और इतनी स्वादिष्ट खीर देखकर उसके मुंह में पानी आ गया। उसने कटोरे में खीर डालकर दरवाजे के पीछे बैठकर चुटक मनार भगवान का नाम लिया और खीर खा ली। इतने में ही बुढ़िया आई। बुढ़िया ने चुटक मनार भगवान को पुकारा। चुटक मनार भगवान आए, बोले, बुढ़िया माई मेरा तो भोग लग गया। बुढ़िया बोली, कैसे लगा भगवान? चुटक मनार भगवान ने बोला, जब तेरी बहू ने दरवाजे के पीछे बैठकर खीर खाई तभी मेरा भोग लग गया। बुढ़िया बोली, भगवान अब इस खीर का क्या करूं? भगवान ने कहा, सारे जग में जनार दे। और जब खीर ना खत्म हो तो देली पर खड़े होकर बोल देना, खीर का थो खत्म हो जाए धन आ जाए, खीर का थो खत्म हो जाए धन आ जाए, खीर का थो खत्म हो जाए धन आ जाए। खीर खत्म होती चली गई, धन बढ़ता गया। उसके बाद चुटक मनार भगवान ने बोला, बुढ़िया वर मांग। बुढ़िया ने कहा, भगवान सोने के कटोरे में मेरी पोत बहू दूध लेकर आए और भगवान श्री कृष्ण जी हंडोले में बिठाकर मुझे स्वर्ग ले जाएं। चुटक मनार भगवान ने वैसा ही किया। उधर पोत बहू दूध लेकर आई, उधर हंडोले में बैठकर भगवान श्री कृष्ण जी के साथ बुढ़िया स्वर्ग को चली गई। जैसा चुटक मनार भगवान ने उस बुढ़िया का भला किया, वैसा ही इस कहानी को कहने वाले और सुनने वाले सबका करना। बोलिए चुटक मनार भगवान की जय। मित्रों, यदि कहानियाँ अच्छी लगी हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब। जय चुटक मनार भगवान अवश्य लिखें।